बदाई उसे अगली खबर जहांपर स्वास विबाग की लापरवाही का एक बड़ा मामना सामने आया है स्वास विबाग की लापरवाही के चलते 20 दिनों में एक ही गाउं के चार मासूमों की मौत हो गई लेकिन स्वास विबाग के कान पर जूर तक नहीं रही स्वास विभाग में गाउं में सिर्फ एक दिन का दोरा कर खाना पूर्टी कर ली चार मासुमों की मौट से लोगों में काफी गुसा है लोगों में स्वास विभाग के खिलाब मोचा खोल दिया है और गाउं के प्रात्मी स्कूल में तारा बंदी कर ली और इस मामने में CMO का कहना है कि इस तरह है कि बिमारी बहुती कम देखने में आती है गाउ में गंदगी बहुत है जिसको लेकर शफाई की निदेश दिये गए हैं और इसको अभी बासित की गाउ में कैंप लगाकर लोगों को दबाई दे रही है अभी तक जिन बच्चों की मौत हुई है समाना जा रहा है कि अचानक गर्दन सूचन आने के बाद दम घुटने की वज़े से बच्चों की मौत हुई है तो पताईयों में गाउ में बीज दिन के अंदर चार बच्चों की मौत हो गई है स्वास भिवाग इस गाउं में सिर्फ एक दिन का दोरा कर ठाना पूर्टी करने की कोशिश कर रहा है विजे शिवास पर वमारी समादा दे इस कबर पर लो गए विजे पहले गर्दन में सूचन आती है और दम घुटने के बाद बच्चों की मौत हुजाती है क्या इस बिवारी के बारे में अभी तक स्वास भिवाग पता लगा पाया है इस बिवाग पता दू मैं आपको ये सहस्वान दैसिल का गाओं का मामला है जहां पर अब तक चार बच्चों की जो है कुछ दिन के अंतराल के बाद मौत हुई है सूच भिवाग की टीम एक बार बहार खाना पूर्ती के लिए वहां जाती है उसके बाद खाना पूर्ती करके बाद के मेर्पाता घए जब मेटिया के मुझा हमाला आईLYाराट होता है वान लगाता है टीम फेले कैमपन ऊंपेंग किरो है वहां गाओं की लोगों के वहां पर जो बीमारी आए यहां पर कुछ पहले सबसे प्रहले गले में सुजन आती है उसकी बाद अकरण की बाद में बच्चे की या कि अन्फी मौत हो जाती है फिलाद भाद सुआती ती मनु काम कर रही है यह शुते वजय तरह जान करें आम तक